जय माता दी दोस्तों, आपके अपने चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ कि सावन मास की पूर्णिमा तिथि कब है। सावन मास की पूर्णिमा पर स्नान दान का विशेष महत्व होता है, तो स्नान दान करने का शुभ मुहूर्त क्या होगा? अगर आप पूर्णिमा तिथि का व्रत धारण करते हैं तो व्रत आपको किस दिन धारण करना है? और हाँ, पूर्णिमा तिथि के दिन भगवान सत्यनारायण की कथा भी की जाती है, तो भगवान सत्यनारायण की कथा आपको करना है। सावन मास की पूर्णिमा बहुत महत्वपूर्ण मानी जाती है, क्योंकि इस दिन रक्षाबंधन का पावन पर्व मनाया जाता है। तो रक्षाबंधन कब है और रक्षाबंधन में राखी बांधने का शुभ मुहूर्त आपको कब प्राप्त हो रहा है, भद्राकाल कब प्रारंभ होगा, कब समाप्त होगा, पूर्णिमा के दिन आपको स्नान दान कब और कैसे करना है। और कई भक्त हैं जो कि सावन मास का व्रत धारण करते हैं, तो उन्हें सावन मास के व्रत का उद्यापन कब करना है, संपूर्ण जानकारी श्रावणी पूर्णिमा से संबंधित आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, पूरा जरूर देख लीजिए। तो सबसे पहले जानते हैं कि पूर्णिमा तिथि कब प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त होगी। सावन मास के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि प्रारंभ हो रही है 19 अगस्त को सोमवार के दिन प्रातः काल तीन बजकर चार मिनट मिनट पर और समाप्त होगी रात्रि में ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर 19 अगस्त को ही। तो सूर्योदय कालीन तिथि के अनुसार 19 अगस्त 2024 को सावन मास की पूर्णिमा तिथि मनाई जाएगी। व्रत धारण करते हैं जो भक्त 19 अगस्त 2024 को ही आपको व्रत धारण करना है। स्नान दान दीप दान जो पूर्णिमा का होता है, वह सभी कार्य आपको 19 अगस्त 2024 सोमवार को ही करना है। शुभ संयोग इस बार बहुत अधिक है। इस बार सोमवार को ही सावन प्रारंभ हुआ और फिर सोमवार को ही सावन का समापन हो रहा है। तो पांचवां सोमवार होगा उस दिन, मतलब श्रेष्ठ संयोग हमें प्राप्त हो रहा है। इसके अलावा भी बहुत सारे शुभ योग 19 अगस्त को हमें प्राप्त हो रहे हैं, जिसकी वजह से इस बार की श्रावणी पूर्णिमा का महत्व कई गुना बढ़ जाएगा। अगर आप पूजा पाठ करते हैं, व्रत करते हैं भगवान शिव का, तो आज की पूजा से आपको बहुत अधिक पुण्य फल की प्राप्ति होगी। 19 अगस्त को सोमवार के दिन सावन पूर्णिमा पर तीन शुभ योगों का निर्माण हो रहा है।
पहला शुभ योग है शोभन योग, दूसरा है रवि योग और तीसरा है सर्वार्थ सिद्धि योग। सर्वार्थ सिद्धि योग को ऐसा कहा जाता है कि इस समय में अगर आप कोई भी कार्य करते हैं तो वह सिद्ध हो जाता है। इस योग में जो भी आप कार्य प्रारंभ करते हैं उसमें आपको सफलता मिलती है, ऐसा शास्त्रों में कहा गया है। तो सर्वार्थ सिद्धि योग और रवि योग आपको प्राप्त हो रहा है 19 अगस्त को सुबह पाँच बजकर तिरपन मिनट से सुबह आठ बजकर दस मिनट तक। इस समय में आप पूजा पाठ कर सकते हैं, मंत्रों का जप कर सकते हैं। निश्चित ही आपकी कामना चाहे कोई भी हो पूरी होती है। और श्रावण मास की पूर्णिमा पर श्रवण नक्षत्र होता है, इसीलिए इस महीने को श्रावण कहते हैं। तो श्रवण नक्षत्र का समापन होगा सुबह आठ बजकर दस मिनट पर, उसके बाद से धनिष्ठा नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। जो भक्त पूर्णिमा तिथि का व्रत धारण करते हैं उनके लिए पूर्णिमा का चंद्रमा बहुत महत्वपूर्ण होता है। चंद्रमा को अर्घ देकर ही वह अपना व्रत खोलते हैं। ऐसे में चंद्रोदय का शुभ मुहूर्त आपको प्राप्त हो रहा है शाम को छह बजकर छप्पन मिनट से और पूर्णिमा तिथि के दिन चंद्रमा पूरी तरह से पूर्ण आकार के साथ दिखाई देते हैं। ऐसे में सभी को, चाहे आप व्रत करते हैं या नहीं करते हैं, आपको चंद्रमा को अर्घ जरूर देना चाहिए। इससे आपकी बहुत सारी परेशानियां स्वतः ही समाप्त हो जाती हैं। तो शाम को छह बजकर छप्पन मिनट पर चंद्रोदय समय है। इसके बाद आप कभी भी चंद्रमा को अर्घ दे सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। ब्रह्मा मुहूर्त में स्नान करने का विधान होता है पूर्णिमा तिथि पर। ऐसे में ब्रह्मा मुहूर्त का समय है सुबह चार बजकर पच्चीस मिनट से पाँच बजकर नौ मिनट तक। और हाँ, आप पाँच बजकर तिरपन मिनट से आठ बजकर दस मिनट के बीच भी स्नान कर सकते हैं। यह बहुत ही शुभ समय है और पूर्णिमा के दिन दान सभी को करना चाहिए। चाहे आपके पास जो भी शक्ति सामर्थ्य हो उसी के अनुसार दान जरूर कीजिए। तो दान करने का भी शुभ मुहूर्त है सुबह पाँच बजकर तिरपन मिनट से सुबह आठ बजकर दस मिनट के बीच में। मतलब देखिए, दान तो आप कभी भी कर सकते हैं। यह सबसे शुभ मुहूर्त है क्योंकि इस समय में सर्वार्थ सिद्धि योग रहने वाला है। अब कई भक्त ऐसे हैं जो कि पूरे सावन के महीने में व्रत धारण करते हैं, मतलब पूरे सावन में उन्होंने व्रत किया है तो उन्हें उद्यापन कब करना है? तो उद्यापन आप करेंगे पूर्णिमा तिथि को, यानी कि 19 अगस्त 2024 को। पूर्णिमा से पूर्णिमा तक सावन का हम व्रत करते हैं। तो आपने गुरु पूर्णिमा पर व्रत प्रारंभ किया था, अब सावन मास की पूर्णिमा पर व्रत का उद्यापन कर देंगे। विधि विधान से भगवान शिव की पूजा करेंगे।
यथाशक्ति अपने सामर्थ्य के अनुसार दान दक्षिणा देकर ब्राह्मण को भोजन कराकर और जो भी चीजें आपने सावन के महीने में त्याग की हैं, उन सभी चीजों का दान करेंगे। ब्राह्मण के चरण स्पर्श करके उनका आशीर्वाद लेंगे और भगवान शिव और माता पार्वती को अपने किए गए सभी व्रत, पूजा पाठ, मंत्र जप इत्यादि समर्पित करके भगवान से क्षमा प्रार्थना करके आप अपने व्रत का उद्यापन कर देंगे। तो 19 अगस्त 2024 को सोमवार के दिन श्रावणी पूर्णिमा पर सावन मास के व्रत का आप उद्यापन कर देंगे। सावन मास की पूर्णिमा 19 अगस्त 2024 को है। स्नान दान, व्रत पूजा या फिर रक्षा बंधन और सत्यनारायण भगवान की कथा, ये सभी कार्य 19 अगस्त 2024 सोमवार को ही किए जाएंगे और जो भक्त सोमवार का व्रत करते हैं, सावन मास के सोमवार का व्रत कर रहे हैं, तो सावन मास के सोमवार के व्रत का उद्यापन भी आपको 19 अगस्त 2024 को ही करना है, क्योंकि इसी दिन सावन मास का अंतिम सोमवार है। और अब जानते हैं कि रक्षाबंधन में भद्राकाल कब प्रारंभ हो रहा है, कब समाप्त हो रहा है और राखी बांधने का शुभ मुहूर्त क्या होगा। तो देखिए, पूर्णिमा तिथि के प्रारंभ के साथ ही भद्रा की भी शुरुआत हो जाती है। मतलब 19 अगस्त को सुबह तीन बजकर चार मिनट से जब पूर्णिमा प्रारंभ होगी, उसी समय से भद्राकाल भी प्रारंभ हो जाएगा। तो भद्राकाल तीन बजकर चार मिनट पर प्रारंभ होगा सुबह 19 अगस्त को और समाप्त होगा दोपहर में एक बजकर तीस मिनट पर। भद्रा मुख का समय रहेगा 19 अगस्त को प्रातःकाल दस बजकर तिरपन मिनट से दोपहर में बारह बजकर सैंतीस मिनट तक और भद्रा पूछ का समय रहेगा 19 अगस्त को प्रातःकाल नौ बजकर इक्यावन मिनट से प्रातः दस बजकर तिरपन मिनट तक। ऐसे में राखी कब बांधे? देखिए, राखी बांधने का शुभ मुहूर्त आपको प्राप्त हो रहा है दोपहर में एक बजकर तीस मिनट के बाद, जब भद्राकाल समाप्त हो जाएगा उसके बाद से और रात्रि नौ बजकर सात मिनट तक राखी बांधी जा सकती है और यह कुल समय होगा सात घंटे सैंतीस मिनट का। तो इस बार राखी का जो त्योहार है, रक्षाबंधन का जो त्योहार है, वह दोपहर एक बजकर तीस मिनट के बाद ही मनाया जाएगा। जब भद्राकाल समाप्त हो जाएगा तभी भाई को राखी बांधना श्रेष्ठ रहेगा। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ वीडियो पसंद आया होगा। मिलती हूँ मैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राधे।